हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका ब्यूटीफुल terracegarden में। मेरे आउटडोर काफ़ी प्लांट्स लगे हुए हैं, जिसमें मैंने अपने वेजिटेबल के प्लांट्स भी लगाए हुए हैं। मेरे टेरेस पर भी काफ़ी प्लांट्स लगे हुए हैं, जो मैं आप लोगों के साथ अक्सर शेयर करती रहती हूँ। आज मैं अपने outdoorgarden को अपने आपके साथ शेयर करूँगी। मैं आपको अभी अपना outdoorgarden पूरा तो नहीं दिखाऊँगी, क्योंकि सिर्फ मैं आज आप जो वेजिटेबल हार्वेस्ट करूँगी वो ही आप लोगों के शेयर के साथ शेयर करूँगी कि अगर आपके घर में थोड़ा सा भी स्पेस है तो आप अपने घर में वेजिटेबल ग्रो कर सकते हैं, जिससे जिसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी हो मिलता है हमें और काफ़ी फ्रूट फ्रूटिंग भी करते हैं। आप चाहें तो ग्रो बैग में भी अपने प्लांट्स लगा सकते हैं। अब ये मेरा अजवाइन का प्लांट है जो गमले में लगा हुआ है, काफ़ी हेल्दी प्लांट है। और आ, मेरे तो ये बैंगन के प्लांट्स ज़मीन में लगे हुए हैं, आप चाहें तो इन्हें ग्रो बैग में भी लगा सकते हैं। मेरे काफ़ी अच्छे गार्डनर फ्रेंड हैं जो ग्रो बैग में उन्होंने अपनी वेजिटेबल ग्रो की हुई हैं, जिनकी काफ़ी अच्छे रिजल्ट भी हैं और काफ़ी फ्रूटिंग भी होती है। अगर आपके यहाँ ज़मीन नहीं है और इतना स्पेस नहीं है तो आप चाहें तो अपने टेरेस पर ग्रो बैग में भी लगा सकते हैं। और ये देखो, अब मैं इनकी हार्वेस्टिंग करूँगी, आप भी देखिएगा कि कितने कितने बैंगन निकले हुए हैं और उनका साइज़ भी आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा है। हाँ, मुझे तो देखो वीडियो प्लस बनाने में प्रॉब्लम हो रही है, अब मैं किसी और की हेल्प लूँगी। और आप देखिए कितना कितने बड़े बड़े साइज़ के बैंगन हैं। इसमें मैंने बहुत कोई भी ज़्यादा केमिकल यूज़ नहीं किया हुआ है, फुल्ली organic है, इस वजह से फिर भी साइज़ इनका काफ़ी अच्छा है। और मैं इसमें बहुत ज़्यादा कोई खाद या फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं करती हूँ, मैं organic ही यूज़ करती हूँ, जो मैं अक्सर आप लोगों के साथ बताती हूँ कि मैं ऑनियन का ऑनियन की जो छिक्कल होते हैं उनका फर्टिलाइज़र बना के मैं हमेशा यूज़ करती हूँ। और आप वो उपले जो होते हैं उसका भी मैं फर्टिलाइज़र बना के डाल देती हूँ इसमें, और जिससे मेरे प्लांट्स काफ़ी हेल्दी रहते हैं। अब बात रही स्प्रे की, तो वो स्प्रे मैं कोई भी केमिकल स्प्रे नहीं करती हूँ। मैं नीम ऑयल में सर्फ मिला के हर आठ दिन में स्प्रे करती हूँ, जिसमें इसमें कोई भी कीड़ों का अटैक नहीं होता है और मेरे प्लांट्स काफ़ी हेल्दी रहते हैं। और ये मेरे प्लांट्स आप देख रहे हैं ना, ये मेरे एक साल से वही प्लांट्स रेगुलर चल रहे हैं। बस जब भी जब भी इन पर फ्रूटिंग ख़त्म हो जाती है तो हम इनकी कटिंग कर देते हैं, फिर से न्यू ग्रोथ आती है और फिर से फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाती है। तो आपको बैंगन के प्लांट्स एक बार लगा लीजिए तो एक डेढ़ साल के लिए आप फ्री हो जाओगे, आपको बार बार भी इनके प्लांट्स लगाने की ज़रूरत नहीं है। मेरे एक साल पुराने प्लांट हैं जो काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग करते हैं, बस मैं समय समय पर इनकी कटिंग कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स आप भी ऐसा ही कीजिए और कुछ फ्रेश वेजिटेबल आपको भी मिल जाएँगे। अगर एक चीज़ और होती है कि अगर आप अपने घर में अगर स्पेस है और वेजिटेबल ग्रो करते हैं तो हमें अच्छा भी लगता है, ये हमें ग्रीनरी के साथ साथ और फ्रूटिंग भी देते हैं और जो हमारे गार्डन की काफ़ी खूबसूरती को भी बढ़ाते हैं।
और फ्रेंड्स, ये आप देख रहे हैं कुछ छोटे छोटे बैंगन है, मैंने अभी हार्वेस्ट नहीं करूँगी, बस उतने ही करूँगी जितने मुझे ज़रूरत है और इसके बाद जब बड़े हो जाएँगे तब मेरे हार्वेस्टिंग के काम में आएँगे। और आप जब भी अपने घर में कुछ सेलेक्टेड प्लांट्स होते हैं, आप अपने घर में भिंडी के प्लांट्स वेजिटेबल भी लगा सकते हो जो हमें बहुत ही ग्रो बैग में अच्छे से ग्रो हो जाती हैं। आप देख रहे हैं ये मेरे बैंगन की हार्वेस्टिंग है, बस मैंने इतने ही बैंगन तोड़े हैं जो मेरे लिए काफ़ी हैं। और उसके बाद मैंने कुछ बैंगन छोड़ दिए जो मेरे आगे काम आएँगे। और जब अपने घर पर ही हैं तो इन्हें सारे एक साथ तोड़ के रखने से कोई बेनिफिट भी नहीं है, क्यों ना फ्रेश ही यूज़ करेंगे। और तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छी बैंगन की हार्वेस्टिंग हुई है और साइज़ भी उनका अच्छा है। और जब अपने हाथ से मैंने ग्रो किया, उसके बाद हार्वेस्ट किया, उसके बाद आप सोच सकते हो कि मुझे कितना अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो मेरा कैसा लगा है प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कर दीजिएगा। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।